दोस्तों नमस्कार, E and I Guru channel में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि इनवर्टर बैटरी के अंदर कौन सा पानी डालना चाहिए और कौन सा पानी नहीं डालना चाहिए और आप घर पर ही इनवर्टर बैटरी का पानी कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसा कि दोस्तों इनवर्टर बैटरी के अंदर जो लिक्विड डाला जाता है उसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को भ्रम रहता है। लोग समझते हैं कि इनवर्टर बैटरी के अंदर एसिड को डाला जाता है, पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इनवर्टर बैटरी के अंदर एसिड को नहीं डाला जाता। इनवर्टर बैटरी के अंदर जो लिक्विड डाला जाता है वह एक प्योर पानी होता है और पानी को शुद्ध करके इनवर्टर बैटरी के अंदर डाला जाता है। पानी की शुद्धता को जानने के लिए हम टीडीएस मीटर का उपयोग कर सकते हैं। जिस पानी का टीडीएस जितना कम होगा वह पानी उतना ही शुद्ध होगा और उतना ही वह हमारी इनवर्टर बैटरी के लिए उपयुक्त होगा। आप जो मार्केट से पानी खरीद कर लाते हैं उसका रेट 100 से 150 रुपये तक होता है। अब आप घर पर ही फ्री में पानी बना सकते हैं और वह पानी मार्केट के पानी से भी बेहतर होगा, जिससे आपकी बैटरी की लाइफ बढ़ जाएगी। घर पर आप तीन तरीके से इनवर्टर बैटरी के लिए पानी बना सकते हैं। इसमें सबसे पहला तरीका आता है बरसात का पानी, यानी आप इनवर्टर बैटरी के अंदर बरसात का पानी भी डाल सकते हैं। हम जो मार्केट से पानी लाते हैं उस पानी का टीडीएस 25 से 30 रहता है, लेकिन जो बरसात का पानी होता है उसका टीडीएस 0 से 5 तक रहता है। यानी बरसात का जो पानी होता है वह मार्केट के पानी से बेहतर होता है। लेकिन बरसात का पानी लेते वक्त आपको कुछ सावधानियां रखनी होगी। बरसात का पानी आपको बरसात के मौसम में ही इकट्ठा करना चाहिए। जब एक या दो बरसात निकल जाए उसके बाद आपको बरसात का पानी इकट्ठा करना चाहिए। उसके लिए बरसात के अंदर आपको कोई बाल्टी या फिर कोई बर्तन वहाँ पर रखना होगा, जिससे बरसात का पानी डायरेक्ट आकर उस बर्तन में या फिर बाल्टी में गिरे। इसके लिए आपको ध्यान रखना होगा कि जिस बाल्टी या फिर जिस बर्तन का आप यूज कर रहे हैं वह अच्छी तरीके से साफ़ हो, और साफ़ करने के बाद आप उसको बरसात के पानी से एक बार धो लें। उसके बाद उस पानी को बरसात के अंदर डायरेक्ट रख दें। जब बाल्टी भर जाए तो उस बाल्टी का पानी साफ़ करके किसी बर्तन में या फिर किसी बोतल के अंदर रख सकते हैं। इस पानी का टीडीएस यदि आप चेक करेंगे तो वह 0 से 5 तक आएगा। अब इस पानी को आप साल भर तक बैटरी में डालकर यूज कर सकते हैं। यह पानी बैटरी के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसका टीडीएस बहुत कम होता है। अब हम दूसरा तरीका देख लेते हैं। आप अपने इनवर्टर बैटरी के अंदर आरओ का पानी भी डाल सकते हैं। आरओ जो होता है वह पानी की हार्डनेस को कम कर देता है। पानी की हार्डनेस कम करने से पानी प्योर हो जाता है और उस पानी को हम इनवर्टर बैटरी के अंदर डाल सकते हैं। यदि आपके घर में आरओ है तो आपने देखा होगा कि आरओ के अंदर टीडीएस कम करने के लिए एक बटन होता है, तो उस बटन का उपयोग करके हम आरओ का टीडीएस बहुत कम कर सकते हैं। और जब आरओ का टीडीएस 20 से 25 हो जाए तो उस पानी को इकट्ठा कर लें।
इकट्ठा करने के बाद उस पानी को बैटरी के अंदर डाल सकते हैं। इसके अलावा काफ़ी सारे वीडियो में बताया जाता है कि घर में एयर कंडीशनर का ड्रेन वाटर जो होता है उसको भी बैटरी के अंदर डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ड्रेन वाटर को बैटरी के अंदर डालना थोड़ा रिस्की हो सकता है, क्योंकि एयर कंडीशनर का जो ड्रेन वाला पाइप होता है वह एयर के कांटेक्ट में रहता है। एयर के कांटेक्ट में रहने से उसके अंदर काफ़ी सारी डस्ट जमा हो जाती है और जब एयर कंडीशनर का पानी उस पाइप के द्वारा निकलता है तो उस पानी के अंदर डस्ट भी आ जाती है, जिससे उस पानी की हार्डनेस बढ़ जाती है और यदि इस पानी को हम बैटरी के अंदर यूज करेंगे तो हमारी बैटरी ख़राब हो सकती है। इसीलिए जब भी आप एयर कंडीशनर का पानी यूज करें तो उसका टीडीएस ज़रूर चेक कर लें और यदि टीडीएस 25 तक आता है तो आप उस पानी को इनवर्टर बैटरी के अंदर डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि इनवर्टर बैटरी के अंदर कौन सा पानी डालना चाहिए और कौन सा नहीं डालना चाहिए और पर ही इनवर्टर बैटरी का पानी फ्री में कैसे बना सकते हैं। Thank you दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you.